अल्पश्रुतं श्रुतवतां परिहासधाम त्वद्भक्तिरेव मुखरी कुरुते बलं यत्कोकिल किल मदो मधुरं विरोति तच्चाम्रचारुकलिका निकरे कहेतु अल्पश्रुतं श्रुतवतां आसदाम त्वद्भक्तिरेव मुखरी कुरुते यत्कोकिल किल मतो विरोति तच्चाम्रचारुकलिका निकरे कहेतु पश्रुतं श्रुतवतां परि
श्रुतवतां परिहासदाम त्वद्भक्तिरेव मुखरी कुरुते यत्कोकिल किल मदो मधुरं विरोति तच्चाम्रचारुकलिका निकरे कहेतु अल्पश्रुतं श्रुतवतां परिहासदाम तद्भक्तिरेव मुखरी कुरुते बलान्मा यत्कोकिल किल मदो मधुरं विरोति तच्चाम्रचा कलिका निकरे कहेतु अल्पश्रुतं श्रुतवतां परिहासदाम तद्भक्तिरेव मुख कुरुते बलान्मा यत्कोकिल किल मदो मधुरं विरोति तच्चाम्रचारुकलिका निकरे कहेतु।
त्वद्भक्तिरेव मुखरी कुरुते बलान् यत्कोकिल किल मदो मधुरं विरोति तच्चाम्रचारुकलिका। आराध्य अरिहंत प्रभु के चरणों में अनंत अनंत आस्था के साथ वंदन। शासनपति श्रमण bhagwan mahaveer स्वामी के चरणों में अनंत अनंत आस्था के साथ वंदन। जिन शासन देव, जिन शासन माता को नमन। atmagyani सदगुरुदेव युग प्रधान Acharya भगवान के चरणों में अनंत अनंत आस्था के साथ वंदन। आत्मप्रिय मुनिवृंद, आत्मार्थी साधक साधिकाओं, मोक्ष शास्त्र तत्त्वार्थ सूत्र की चर्चा चल रही है, जिसमें मोक्ष मार्ग की चर्चा थी। सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र मोक्ष का मार्ग है। सम्यक दर्शन के ऊपर चर्चा हमने की और उसके बाद सम्यक ज्ञान की चर्चा शुरू हुई। उसमें हमने सम्यक ज्ञान के लिए सूत्र देखे थे। मति श्रुतावधि मनोपर्यय केवलानी ज्ञानम। ज्ञान के प्रकार पांच बता दिए, यानी पांच प्रकार को ज्ञान प्राप्त किया जाता है। ज्ञान तो एक ही है पूर्ण रूप से निश्चय में, लेकिन व्यवहार से उस ज्ञान को जानने के पांच साधन है। मति ज्ञान, श्रुत ज्ञान, अवधि ज्ञान, मन ज्ञान, पर्यव ज्ञान और केवल ज्ञान। मति ज्ञान जो है वह इंद्रिय और मन की सहायता से होता है। श्रुत ज्ञान जो है वह मति ज्ञान पूर्वक होता है। मति ज्ञान से ज्ञात पदार्थ से संबंध रखने वाले किसी दूसरे पदार्थ के ज्ञान को श्रुत ज्ञान कहा जाता है। मति ज्ञान से जो कुछ जाना है उस पदार्थ से संबंध रखने वाले किसी दूसरे पदार्थ को ज्ञान को श्रुत ज्ञान कहा जाता है। जैसे मति ज्ञान से घट को जाना, फिर अपनी बुद्धि आदि से यह जाना कि यह घट पानी आदि द्रव्यों को भरने का काम आता है, बढ़ने का है। अथवा इस एक घट के समान या असमान जो अन्य बहुत से घट है उसको जाना, यह जानना क्या है? श्रुत ज्ञान है। अवधि ज्ञान द्रव्य, क्षेत्र, काल और भाव की मर्यादा के लिए हुए रूपी पदार्थ, स्पर्श, गंध, रस, वर्ण वाले पदार्थ को प्रत्यक्ष जानने वाले ज्ञान को अवधि ज्ञान कहते हैं। मन पर्यव ज्ञान मनुष्य के लोक में वर्तमान जीवों के मन में स्थित जो रूपी पदार्थ हैं, जिनका उन जीवों ने विचार किया है या विचार कर रहे हैं अथवा भविष्य में विचार करेंगे, उनको स्पष्ट जानने वाले ज्ञान को मन पर्यव ज्ञान कहते हैं। मन जो रूपी पदार्थ जाने उसके बारे में मन में जो विचार कर रहे हैं या किया या करेंगे, तीनों बारे में जो मन पर्यव ज्ञान से द्वारा जानना जाता है उसको मन पर्यव ज्ञान कहते हैं। यानी मन के विचारों को, भावों के जिसके द्वारा जीव प्रत्यक्ष जानता है वह मन पर्यव ज्ञान है। यानी इसमें अवधि ज्ञान और मन पर्यव ज्ञान में इंद्रिय और मन की आवश्यकता नहीं है। यह आत्मा के प्रकाश से आत्मा में ऐसी शक्ति प्राप्त हो जाती है, उस शक्ति से वह दूर बैठे हुए रूपी पदार्थों को भी जान लेता है और किसी के मन में विचारों में क्या चल रहा है, क्या सोच रहा है, क्या सोचेगा, यहाँ तक का वो देख लेता है। वो मनोपर्यव ज्ञान। केवल ज्ञान सब द्रव्यों की सब पर्यायों की एक साथ स्पष्ट जानने वाला। मति ज्ञान जो है केवल पर्याय के बारे में जानता है, लेकिन केवल ज्ञान द्रव्य, गुण, पर्याय सब चीज़ों के बारे में स्पष्ट जानने वाला ज्ञान केवल ज्ञान। केवल ज्ञान में समस्त लोकालोक और तीनों काल, भूत, भविष्य, वर्तमान और लोक अलोक सभी को वह जानने की क्षमता रखता है। समस्त पदार्थों को हस्तामलकवत, यानी हाथ में जैसे आंवला रखते हैं तो आंवला पूरा दिख जाता है, ऐसे हरेक जीव के भूत, भविष्य, वर्तमान और समस्त द्रव्यों को पूर्ण रूप से जानने की जो क्षमता है आत्मा की, वो पूर्ण प्रकट हो जाती है। उसके ऊपर से सारे आवरण हट जाते हैं, उसको केवल ज्ञान कहा। तत्प्रमाणे जो मति श्रुत अवधि ज्ञान है वो कैसे होता है, तो वह यह पांचों ज्ञान प्रमाण है। शुरुआत में एक सूत्र आया था, प्रमाण नयरधिगम, प्रमाण और नय से जाना जाता है, है ना। तो प्रमाण क्या है, तो वो यहाँ पे बताया तत्प्रमाणे, ये पांचों ज्ञान प्रमाण है। आप कहते हैं ये मैं ज्ञान प्रमाण से कह रहा हूँ, मैं अपने समझ से कह रहा हूँ, ज्ञान से कह रहा हूँ। प्रमाण द्वारा पदार्थों को भली भांति ज्ञान प्राप्त किया जाता है। सूत्र में प्रमाणे कहा गया है, इसका अर्थ है प्रमाण द्विवचन में उपयुक्त है, यानी प्रमाण के दो प्रकार है, एक प्रत्यक्ष प्रमाण, एक दूसरा परोक्ष प्रमाण। प्रत्यक्ष प्रमाण और परोक्ष प्रमाण। इन्हीं दो प्रमाण, इन्हीं में प्रमाण के समस्त भेद अंतर्निहित है। इंद्रिय प्रमाण नहीं हो सकती, क्योंकि इंद्रिय का संबंध तो सामने वर्तमान स्थिर स्थूल पदार्थ के साथ ही हो सकता है। इंद्रिय पदार्थ को छू कर जानती है, जबकि मन और चक्षु दूर रहकर ही उसे जानते हैं। अतः ज्ञान ही प्रमाण है, ज्ञान ही प्रमाण है।
आद्य परोक्षम, प्रथम के दो जो ज्ञान है वो परोक्ष प्रमाण है। आद्य यानी पांच ज्ञान बताए, आदि के दो शुरुआत के, यानी आचार्य ने वापस एक एक नाम को रिपीट रिपीट नहीं किया, एक दूसरे सूत्र के साथ संबंध है। तो जो पति श्रुत अवधि मन पर्याय ज्ञान जो बताया सूत्र, उसके आदि के जो दो है वो परोक्ष हैं, मति ज्ञान और श्रुत ज्ञान। मति और श्रुत ये दो ज्ञान परोक्ष प्रमाण अंतर्भुक्त है। इसमें आद्य शब्द द्विवचन का द्योतक है। उपरोक्त विवेचन में मति श्रुत अवधि मन पर्याय और केवल ज्ञान, ये मति और श्रुत के जो आद्य शब्द है ये दोनों परोक्ष प्रमाण कहलाते हैं। दोनों ज्ञान पर, अर्थात पर क्यों कहा इनको, परोक्ष प्रमाण क्यों कहा? मति ज्ञान और श्रुत ज्ञान को परोक्ष प्रमाण क्यों कहा? हाँ, इसके लिए कोई साधन बीच में चाहिए। मन अवधि मन प्रयोग और केवल ज्ञान के लिए किसी साधन की जरूरत नहीं है। ये शांत होते हैं तो हम आगे जाते हैं। इसलिए हम ध्यान के अंदर क्या करते हैं, पहले मन बुद्धि इंद्रियों को शांत करते हैं। अगर मन बुद्धि इंद्रियों को ही ज्ञान में लगे रहेंगे तो हम यहाँ के पर्याय को ही जानते रहेंगे, मूल द्रव्य तक नहीं जाते। आगे आएगा इसके खुलासे में कि मन बुद्धि क्या करती है, मति ज्ञान का क्या विषय है, वो विस्तार में जब जाएंगे तब। तो यह प्रत्यक्ष में जब जाते हैं तब ये मन बुद्धि की जितने विकल्प हैं इन सबको पहले शांत करते हैं, तो हम प्रत्यक्ष में उसके पार। इसलिए ध्यान कहाँ से शुरू होता है? मन बुद्धि इंद्रिय विचार संस्कारों के पार जाकर आत्मा में स्थित होना। आत्मा द्रव्य है, द्रव्य ही द्रव्य को जानता है। द्रव्य को जानने के लिए मन और बुद्धि और इंद्रियां बीच में काम नहीं करती, इसलिए इनको शांत करना होता है। ये ज्ञान के साधन हैं, लेकिन किसके हैं? मति और श्रुत के। किसके हैं? हमको प्रत्यक्ष आत्मा का ज्ञान पाना है, तो इनको पहले जब तक शांत नहीं करेंगे, इनको क्रॉस नहीं करेंगे, तब तक हम मति श्रुत में ही अटके रहे, यानी पर्याय में रखते रहे, वर्तमान की इधर उधर की ऊपर की पर्याय में लगे रहेंगे। ये साधना के साथ जुड़ा हुआ है, इसीलिए इसको मोक्ष शास्त्र का कि हम मूल द्रव्य तक कैसे पहुँचे, और मूल द्रव्य हमारी आत्मा है। आत्मा में ही ज्ञान और दर्शन का गुण है। ज्ञान तो आत्मा में है, बीच में ये साधन है, आने का साधन तो आत्मा है। आत्मा नहीं हो तो क्या मति श्रुत कुछ कर सकता है? तो मूल जो है वो मूल तक जाने के लिए हमको आगे इसका बताया, तीसरा दूसरा सूत्र में बताया, पर मैं अर्थात इंद्रिय मन उपदेश प्रकाश आदि की सहायता से होता है, इन्हें बाह्य साधनों की आवश्यकता रहती है। इस प्रकार का कहा जाता है कि मति और शुद्ध ज्ञान पर सापेक्ष है, है ना, ये परोक्ष है और सापेक्ष है। अब प्रत्यक्ष मन्यत, अब आगे बता दिया प्रत्यक्षम अन्यत, वापस सूत्र रिपीट नहीं किया, जिसको दो को छोड़ के जो अन्य रहे हैं, पांच में से दो को निकाल दिया तो अन्य जितने रहे हैं वो सब प्रत्यक्ष हैं।
तो अन्य कितने रहे? तो तीन रहे। मति और श्रुत को अतिरिक्त शेष तीनों ज्ञान, अवधि, मन पर्याय और केवल ज्ञान प्रत्यक्ष प्रमाण है। ये तीनों ज्ञान पर निरपेक्ष है, यानी इसके लिए किसी की सहायता की जरूरत नहीं है। अपेक्षा यानी कोई चाहिए, निरपेक्ष कोई अपेक्षा नहीं है। ये ज्ञान इंद्रिय और मन आदि बाह्य साधनों की सहायता के बिना ही प्राप्त होता है। इस प्रकार जो ज्ञान इंद्रिय प्रकाश, उपदेश आदि के सहयोग बिना आत्मा से ही उत्पन्न होता है, वो प्रत्यक्ष प्रमाण है। प्रत्यक्ष प्रमाण के दो भेद निरूपित है, देश प्रत्यक्ष प्रमाण और सकल प्रत्यक्ष प्रमाण। देश यानी एक अंश और सकल यानी पूर्ण। देश प्रत्यक्ष प्रमाण का अभिप्राय अंश रूप से है, यानी एक सीमा या एक मर्यादा के अंदर जो ज्ञान होता है वह देश प्रत्यक्ष ज्ञान है। अवधि ज्ञान की मर्यादाएं हैं, उसको वहाँ का देश प्रत्यक्ष और सकल में केवल ज्ञान आ जाएगा। आगे बताएंगे। इसके अंदर दो प्रकार के ज्ञान है, अवधि ज्ञान और मनोपर्यय ज्ञान। ये दोनों देश में है, है ना, देश प्रत्यक्ष और में अवधि और मन। सकल प्रत्यक्ष प्रमाण के अंतर्गत केवल ज्ञान परिगणित है। केवल ज्ञान का यह वैशिष्ट्य है कि सर्व प्रत्यक्ष या संपूर्ण पदार्थों को और उनके संपूर्ण त्रिकालिक भावों को प्रत्यक्ष जानता है। आगे विस्तार फिर चलेगा, उसमें हम डिटेल करेंगे। अब फिर आगे बताया मति ज्ञान का स्वरूप। एक एक ज्ञान को वापस एक्सप्लेन किया, यानी एक नया आदमी जिसको कुछ भी ज्ञान नहीं है और तत्त्वार्थ सूत्र को गुरुगम से अगर वो पढ़ता है क्रमशः, तो उसको सारा का सारा मोक्ष का मार्ग खुल जाता है और पूर्ण jinvani उसके पास, jinvani का एसेंस सार उसके पास संक्षेप में आ जाता है, क्योंकि ये सूत्र संक्षेप में बनाया है और अंदर रहस्य बहुत है, वह आचार्यों ने इसकी टीकाओं में आगे विशेष खोले हैं। इसीलिए आगमों को पढ़ने के लिए गुरु शिष्य परंपरा से बताया कि गुरु के पास बैठ के पढ़े, मतलब क्या है, गुरु आपको साधना भी देगा और उसके अंदर जो संक्षेप में बताया उसका विस्तार भी वो आपको समझाएगा, जो आपकी जिज्ञासा पैदा। ये गुरु शिष्य संवाद से ही आचार्य के पास एक शिष्य आया और उसने प्रश्न उत्तर करते गया और उसको क्रमशः आचार्य रोज बताते गए और क्रमशः बताते बताते ये पूरा का पूरा शास्त्र बन गया। तो अब उस शिष्य ने प्रश्न पूछा कि गुरुदेव आपने पांच ज्ञान के नाम बता दिए, प्रकार बता दिए, तो अब मति ज्ञान के बारे में विशेष बताइए। मति ज्ञान है क्या, ये क्या है, कैसे पैदा होता है, इसके क्या कार्य है, इसके कितने भेद प्रभेद है, सब आगे बताएंगे। या मति ज्ञान को और भी किसी नाम से जानते हैं, खाली मति से ही जानते हैं? तो मति ज्ञान के बारे में बताया। तेरहवां सूत्र है, मति स्मृति संज्ञा चिंता विनिबोध इत्यनर्थांतरम। मति स्मृति संज्ञा चिंता अभिनिबोध, ये सभी मति ज्ञान के अन्य नाम हैं, जैसे को हम पर्यायवाची नाम के। मति ज्ञान को और भी इन नामों से दुनिया में जाना जाता है। मति स्मृति आदि मति ज्ञान के ही नामांतर है। ये पांचों ही मति ज्ञानावरण कर्म के क्षय से उत्पन्न होते हैं।
ज्ञान के ऊपर जो आवरण आता है उसको ज्ञानावरण कर्म कहते हैं। कर्म कितने हैं? आठ कर्म है। उसमें सबसे पहले हम जो भटक रहे हैं उसका मूल कारण है हमारा अज्ञान। क्या है? अज्ञान को जब तक हम दूर नहीं करेंगे तब तक हमें लाइट प्रकाश अंदर से, अंदर ज्ञान है लेकिन उसके ऊपर आवरण आ गया, तो उस ज्ञान के प्रकाश के अंदर जो आवरण है वो ज्ञानावरण कर्म है। जब ज्ञानावरण कर्म क्षय उपशम क्षयोपशम होता है तो पहले मति ज्ञान आता है, फिर श्रुत ज्ञान, फिर धीरे धीरे प्रत्यक्ष की ओर जाता है। तो मति ज्ञान के भेद बता दिए, नाम बता दिए, अलग नाम भी। इसी अभिप्राय से यहाँ मति आदि शब्दों के पर्यायवाची या एकार्थवाची कहा गया है। अन्यथा मति ज्ञान तो वर्तमान विषयक है, स्मृति अतीत विषयक है, और इसी प्रकार पूर्व और वर्तमान दोनों से संबंध रखने वाली संज्ञा उभय विषयक है, चिंता अनागत विषयक है। यह समस्त ज्ञान परोक्ष प्रमाण है। इन शब्दों के अर्थ इस प्रकार है। मति यानी जो ज्ञान वर्तमान के विषय में जानता है उसे मति कहते हैं। ना, वर्तमान में जो कुछ हो रहा है उसको जानने की जो क्षमता है, जिसको बताता है, वो आपकी मति बताती है। आप ध्यान में गए और सो गए, नींद आ गई, झपकी लगी, तो वर्तमान में क्या हुआ आपको पता नहीं चला। इसलिए कहा ध्यान नींद नहीं है, ध्यान में सजगता जरूरी है। बुद्धि आपको कई बार सुला देती है, है ना। जैसे ही आप शांति में जाते हैं वो आपको तंद्रा में ले जाती है, लेकिन जागरूकता, इसीलिए ध्यान में जागरूकता जरूरी है। तो मति जो ज्ञान वर्तमान विषय को उसे मति कहते हैं। और वर्तमान में आप झपकी खा गए तो वर्तमान में क्या घटा आपको मालूम है? आपको पूछा अभी क्या बोले तो आप बताओगे मुझे पता नहीं, मैं कहीं चला गया, है ना, कहीं भूत में चले गए, कहीं चले गए। स्मृति पहले से अनुभव की गई वस्तु का स्मरण। स्मृति क्या है? जो पहले आपने अनुभव की और आपकी धारणा में पड़ गई तो उसका स्मरण हो आया। जैसे अभी आपने कुछ बात की और यहाँ कुछ बात चल रही है, उसको लिंक से कहीं और बात स्मरण आ गई, तो वो स्मरण। संज्ञा, अतीत के अनुभव की हुई वस्तु और वर्तमान में अनुभव की जाने वस्तु के बीच एकता की खोज करना उभय विषयक है। संज्ञा का कार्य क्या है? मति, स्मृति, संज्ञा, ये वो हमने अतीत काल में कोई अनुभव किया और वर्तमान में हम अनुभव कर रहे हैं। जैसे आपने बहुत साल पहले कोई चीज़ खाई और अभी वर्तमान में खाने लगे, तो जैसे ही खाते खाते आपको भूतकाल में ये चीज़ कैसी लगी थी आपको अपने आप स्मरण, तो वो कार्य किसका है? संज्ञा का है। दोनों में जोड़ना। चिंता, भावी वस्तु की अन्वेषणा का नाम चिंता है। चिंता क्या है? भावी वस्तु के बारे में अन्वेषण करना नाम चिंता है। यह अनागत विषय है, यानी भविष्य का विषय है। भविष्य में क्या होगा, मेरे क्या होगा, उसको लेके चिंता। सारी दुनिया चिंता किसकी कर रही है? भूत में कुछ घट गया उसको लेके दुखी हो रही है, और भविष्य की कल्पनाओं में लेकर के ऐसा ना हो जाए, ऐसा ना हो जाए, ऐसा करूँगा, वैसा करूँगा, ये करूँ, वो करूँ, ये अनागत का विषय जो है वो चिंता का विषय। अभिनिबोध, वस्तु को ग्रहण करने वाले स्पष्ट बोध को अभिनिबोध कहते हैं। अभिनिबोध यानी जो स्पष्ट बोध हो गया हमको कि ये वस्तु ये है, ऐसी है, उसको अभिनिबोध कहते हैं। ये मति ज्ञान के विभिन्न नाम है। मति यानी इंद्रिय और मन की सहायता से होने वाला, स्मृति, स्मरण, संज्ञा, जोड़ रूप ज्ञान, चिंता, तर्क व्याप्ति, अभिनिबोध, अनुमान, ये सभी के सभी मति ज्ञान के ही अलग अलग नाम से जाने वाले नाम हैं। अब आगे बताया ये मति ज्ञान कैसे होता है, तो विस्तार से बता रहे हैं। तदिंद्रियानिंद्रिय निमित्तम, तदिंद्रिया अनिंद्रिय निमित्तम। इस सूत्र में तदिंद्रिय में अ में अ मिला, अनिंद्रिय अ और मिलके आ हो गया, तंद्रिय तदिंद्रियानिंद्रिय निमित्तम। तदिंद्रिया यानी तदिंद्रिय यानी तत् तत् इंद्रिय, और अ में अनिंद्रिय का अ इसमें मिल गया, अ प्लस अ क्या हो गया, य में अ मिलके या हो गया, तदिंद्रिया निंद्रिय निमित्तम। तो इसको खोलेंगे तो क्या होगा, वो मति ज्ञान इंद्रिय और अनिंद्रिय, मन का दूसरा नाम क्या है, <coughs> अनिंद्रिय, मन के निमित्त से होता है। अनिंद्रिय का मतलब मन, जो मति ज्ञान है हम इंद्रियों से और मन से होता है। मति ज्ञान की उत्पत्ति के दो कारण हैं, निमित्त है। मति ज्ञान उत्पन्न होता है, पहला कारण इंद्रिय और दूसरा कारण है मन। इंद्रिया क्या करती है, बाहर से आपको विषयों की सूचनाएं ला ला के देती है। आपकी बुद्धि कैसे तैयार होती है, आंख ने कुछ देखा और रूप सामने लेके आई और आपने बुद्धि ने उसको ग्रहण कर लिया। कान ने कुछ सुना, सुन करके लाई और बुद्धि ने उसको क्या कर लिया, ग्रहण कर लिया। ऐसे ही नाक, रस और स्पर्श, पांचों इंद्रियों के विषय, और फिर मन। मन विभिन्न प्रकार के विचारों को लेकर के आता है और उसको भी आपकी बुद्धि मति पकड़ लेती है। मन को अनिंद्रिय भी कहा जाता है। ये दोनों बाह्य कारण हैं। मति ज्ञान का अंतरंग कारण तो मति ज्ञानावरण कर्म है का क्षयोपशम है। अंतरंग कारण तो क्या है, मति ज्ञानावरण कर्म का क्षयोपशम, और बाह्य कारण है इंद्रियां अलग अलग सूचनाएं आपको ला करके देती है, मन विचार करता है। इंद्रिय आत्मा की ही परिचायक है। आत्मा में अगर ज्ञान, आत्मा न हो तो इंद्रियां कुछ करें, लेकिन आत्मा को ज्ञान पहुंचाने के लिए या बाहर की सूचनाएं लाने का काम कौन कर रही है, इंद्रियां कर रही है। क्योंकि आत्मा तो सूक्ष्म है, दिखाई नहीं देती, इंद्रियों का स्थान भी निश्चित है और विषय भी। जैसे चक्षु शरीर के अमुक भाग से ही में ही पाया जाती है और रूप को ही जानती है, किंतु मन का न तो कोई निश्चित स्थान है, न कोई निश्चित विषय है। मन का कोई निश्चित स्थान भी नहीं है, निश्चित विषय भी नहीं है। उसकी प्रवृत्ति सर्वत्र देखी जाती है। अस्तु उसे नौ इंद्रिय या अनिंद्रिय कहा। क्या कहा? नौ इंद्रिय या अनिंद्रिय कहा। दृश्य और अदृश्य की दृष्टि से इंद्रियों को बाह्य कारण और मन को अंतरंग कारण। दृश्य और अदृश्य की दृष्टि से देखते हैं तो इंद्रियां बाह्य कारण है और मन अंतरंग कारण है। मन को कहीं कहीं अंतःकरण भी कहा गया है। मन को कहीं कहीं अंतःकरण भी कहा गया है, क्योंकि मन का प्रधान कार्य गुण दोष तथा स्मरण आदि है। मन का प्रधान कार्य क्या है? गुण दोष तथा स्मरण आदि है। इसमें वह इंद्रियों की सहायता भी ले, नहीं लेता। इस दृष्टि से चक्षु आदि इंद्रियां मति ज्ञान प्राप्ति के बाह्य साधन है और मन आभ्यंतर साधन है। बाह्य साधन में मति ज्ञान के लिए उन्होंने बता दिया एक अपेक्षा से कि मति ज्ञान के लिए पांचों इंद्रियां बाह्य साधन है और मन आभ्यंतर साधन है, क्योंकि मन सभी जगह काम करता है और मन हमको लेता है। मति ज्ञान उत्पत्ति के हेतु दो बता दिए, इंद्रिय बाह्य साधन और मन आभ्यंतर साधन। मन को अनिंद्रिय भी कहते हैं, नौ इंद्रिय भी कहते हैं और इंद्रिय आत्मा की पहचान के चिन्ह है। अब मति ज्ञान के भेद और उत्तर भेद। अब मति ज्ञान का ही विशेष चल रहा है। पहले तो नाम अलग अलग नाम बता दिए, अब उसके भेद और उत्तर भेद करते हैं। मति ज्ञान कैसे होता है, किस प्रकार होता है, क्या क्रम है इसका, तो आगे ग्रह गहराई से बताए। अवग्रहे हा, अवग्रहे हा वाय धारणा, अवग्रह इहा अवाय और धारणा। अब यहाँ संधि की है, अवग्रह धन इहा, ई और अ मिलके ए बन जाता है, तो अवग्रह अवाय में अ मिल गया, ये आ में जाकर के अवग्रहे हा ह, अवग्रह में ह में आ मिल गया, अवग्रहे हा यानी अवाय, अ और अ मिलके आ बन गया, अवग्रह हवाय धारणा, अवग्रह इहा अवाय और धारणा, ये चार प्रकार से क्या होता है, मति ज्ञान होता है। मति ज्ञान के चार भेद जो इस प्रकार। अवग्रह का तात्पर्य विशिष्ट, अवग्रह का तात्पर्य विशिष्ट कल्पना रहित सूक्ष्म अव्यक्त ज्ञान, कल्पना रहित सूक्ष्म अव्यक्त ज्ञान। इसमें सामान्यतः किसी वस्तु को देखकर छूकर यह ज्ञात होता है कि यह वस्तु कुछ है। दूर से आपको कुछ दिख रहा है, खाली हल्का सा आभास हो रहा है, तो कुछ है, अभी क्लियरिटी नहीं हुई क्या है क्या नहीं, पर कुछ दिख रहा है दूर से, तो वो क्या है, वो अवग्रह है। लेकिन यह नहीं ज्ञात हुआ कि किस वस्तु को देखा, उसका स्पर्श हुआ, वस्तु के सही स्वरूप को जानने की जिज्ञासा बनी कि वास्तव में है क्या। जैसे जंगल में जाते युवक को कुछ आभास हुआ कि वहाँ दूर कुछ पड़ा है, यह अवग्रह मति ज्ञान है। इसका काल परिमाण एक समय का है। तुरंत से पहले समय में जाना, दूसरे समय में उसके अंदर में ईहा पैदा हुई। ईहा क्या है? ईहा विशेषता युक्त विचारणा है। जैसे अवग्रह में वहाँ कुछ है ऐसा जिज्ञासा बनी रही, ईहा में वो वस्तु रस्सी है या सर्प है। जैसे दूर पड़ी देखी आपने कि रस्सी है कि सर्प है, ये अंदर में एक जिज्ञासा पैदा हुई, जानने की जिज्ञासा इसमें बनी रहती है। ईहा मति ज्ञान का काल परिणाम अर्ध मुहूर्त का है, ऐसी जिज्ञासा बनी रहना। अवाय, इसमें वस्तु के विशेष निश्चय हो जाता है कि यह वस्तु सर्प ही है। निर्णय हो गया कि ये रस्सी नहीं, ये सांप ही है। अवग्रह में देखा कुछ है, ईहा में क्या है ऐसा प्रश्न उठा, फिर क्लियर हो गया कि ये रस्सी और सर्प दोनों में भेद करके बता दिया कि ये रस्सी ही है। अवाय में क्लियर हो गया, यह निर्णय की स्थिति में पहुंचने वाला लगता है, ऐसा मति ज्ञान अवाय कहलाता है। इसका काल परिमाण अर्धमुहूर्त का है। अब धारणा में ये वस्तु का ज्ञान बिल्कुल स्पष्ट हो गया कि अब यह युवक निश्चय की अवस्था में पहुंच गया कि यह ज्ञान में बहुत समय तक भूलता नहीं है। वो अग्र यह अवाय के माध्यम से जो प्राप्त ज्ञान को स्मृति और स्मृति को संजो कर रखना, इसे विस्मृत न करना, ये धारणा है। मति ज्ञान की इस प्रकार इसका काल प्रकरण असंख्यात काल पर्यंत है। इन चार भेदों को ज्ञान को क्रमशः आगे इसके भेद प्रभेद में मिला के 288 भेद बनेंगे। इसका विस्तार फिर आगे के समय में देखेंगे। जय।